हलाग दिना अक जीस हमारे गोरिये तुसाच देनन सलेन आरे गोरिये तो संग तेरा जुल लफान तेरे दीने केरे दिना पूरे तू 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 रूपने गजारे गोरिये चली Chords देख लेते हैं इस गाने में जो Chords यूज हुए है वो है E minor B minor C major and D major, ठीक है, तो ये 4 chords use हुए है, फिर से देख लेता है, E minor, B minor, C major and, D major, ठीक है, और जुसमें मैंने rhythm use किये है, वो है, down, up, down, up, down, up, down, up, down, down, up, ठीक है, down, up, down, up, down, up, down, up, down, up, down, down, up, ठीक है, अब चाहे तो कोई और rhythm भी use कर सकते है, मैं फिर सिग बार ही explain कर देता हूँ, down, up, down, up, down, up, down, up, down, up, down, and down, up, last में जो down up लग रहा है बाज़ा filler काम करेगा, ठीक है, ठीक है, तो आई होब आपको समझ में आगए तो चरहे चलते हैं, प्रोग्रेशन की तरफ, प्रोग्रेशन की तरफ, प्रोग्रेशन है, वो है, E minor, B minor 2, C major 2, D major, ठीक है, यही सेम प्रोग्रेशन एक्स लाइन के लिए रहेगी, यह कुछ तरीके से है, ठीक है, ए माइनर 2, B minor 2, C major 2, D major, ठीक है, यह पहला पराग्राफ था, इसके बाद के पराग्राफ है, वो है, E minor 2, D major, then C major 2, D major, same progression, next line के लिए रहेगी, ठीक है, गब नु न बेगा चरकन पाय, ते हस्दर तरलब के बना, इसके बाद की जो लाइन है पराग्राफ है वो भी इग्जैक्टी सेम रहेगा E minor to D major and C major to D major रिदमें प्ले कर लेते हैं लग दिन कुछ नुमारे गोडिये तु सच देर तुस गरतारे गोडिये और यह पूरे स्वांग में इसी तरी की प्रोग्रेशन चलती रहेगी कुछ भी इसमें मुश्किल नहीं है सिंपल सी प्रोग्रेशन है और सिंपल सी ओपन कॉट्स है तो आई होप आप उसको प्ले कर लेंगे अगर फिर भी कोई कंफिजन नहीं तो कमें सेक्शन में पूछ सकते हैं अगर लेसन अच्छा लागा हो तो प्लीज सब्स्राइब करिएगा और अपने दोसों साथ शेर किजएगा इसके कॉट्स आपको रेटन में मेरी वेबसाइट पर मिल जाएंगे और लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा थैंक यू सो मुच प्लीज सब्सक्रिप्शन में मिल जाएगा